हेलो भाई, नमस्ते, स्वागत है आपका मेरे न्यू ब्लॉग में। मैं santosh देवी आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। और you tube dadi ब्लॉग के नाम से मेरा चैनल है, आपको पता ही है। इसको सपोर्ट करो, लाइक करो और ज़्यादा से ज़्यादा भाई वीडियो को देखा करो, स्किप मत किया करो। और आज मैं आपको बहुत ही अच्छी जगह जाटों का इतिहास दिखाने आई हूँ। और ये maharaja surajmal की जो तोप है, जहाँ हम बैठे हैं, बहुत ही ऊंची चढ़ाई पर थी भाई, बड़ी मुश्किल से चढ़ा गया मेरे पे तो। एक तो घुटने में दर्द था और चढ़ाई बहुत ही ऊंची खड़ी चढ़ाई थी। बिहारी जी के मंदिर तो हम हमेशा जाते आते हैं, लेकिन मुझे आ-, आज ही पता चला था कि यहाँ पे इसी जगह से तोप से वो Dilli का gate तोड़ा था maharaja surajmal ने। कहने में ही गर्व हो, जब मैंने इसको देखा ना तो मुझे बड़ा फख्र हुआ कि कितने बलशाली थे और कितनी ताकतवर ये तोप है भाई। सत सत नमन करती हूँ मैं maharaja surajmal को। तो उन्होंने जाटों का इतिहास बना दिया। आज bharatpur के जाट भाई maharaja surajmal की देन है जो आज चौड़ी छाती करके किसी से कुछ भी बोल देते हैं। लेकिन ऐसा सोच समझ के करना चाहिए, इंसान को हर चीज़ नहीं बोलनी चाहिए। आप देख सकते हैं इस चोटी की पहाड़ी की इतनी ऊंची ऊंचाई है कि मतलब जहाँ से मैंने ये वीडियो शूट किया है पूरा bharatpur दिख रहा है और ऐसा लग रहा है जैसे मैंने ड्रोन से ये वीडियो बनाई हो। और बहुत ही अच्छी लोकेशन थी। तो मेरी भांजी आई हुई थी तो मेरे से बोली थी कि हम घूमने चलेंगे मामी, हमें कुछ दिखा के लाओ यहाँ। तो मैंने कहा चलो आज तो मैं बिहारी जी के दर्शन करा के लाती हूँ और परिक्रमा देते हैं। तो जो परिक्रमा मार्ग था वहाँ पे ही ये जगह पड़ती है। और यहाँ पे हमें बहुत अच्छा लगा भाई और बहुत ही खुशी मिली। तो यहीं से ये हमारे बांके बिहारी का मंदिर है, वो भी दिखता है, तो वहाँ भी जाएंगे हम, आप, आपको वो भी दिखाएंगे। और ये क्या बोलते हैं इनको, करील वगैरह ये खड़े थे वहाँ पे बहुत ज़्यादा। तो फिर हमने यहाँ पे फ़ोटो वोटो भी लिए एक आध दो। फिर हम यहाँ से निकलने के बाद में फिर मंदिर की परिक्रमा कंप्लीट की, फिर हम मंदिर पहुँचे। तो भाई आपको पता ही है जाटों का इतिहास तो, लेकिन कोई नहीं, बहुत अच्छी जगह है। आप बाहर से हैं तो कभी आना, बिहारी जी के दर्शन करना और परिक्रमा देना। कहा जाता है कि ये बहुत मान्यता है और मनचाही इच्छा पूरी होती है। तो मैं तो ऐसे ही चली जाती हूँ, मन में तो क्या करना है, सब ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आप लोगों से ही मेरी गुजारिश है कि आप वीडियो को लाइक और सपोर्ट करो भाई। तो धीरे धीरे हमने परिक्रमा लगाई और फिर हम मंदिर पहुँचे। और वहाँ पे जब मंदिर के रास्ते में हम चलते हैं तब ये maharaja surajmal की वहाँ मूर्ति लगी हुई है। बहुत ही अच्छी मूर्ति है, घोड़े पे सवार हैं, तलवार हाथ में। मूर्ति को देख के ही भाई सीना चौड़ा हो जाता है हमारा तो।
फिर गए आगे के लिए, फिर हम मंदिर पर आप देख सकते हैं बिहारी जी के मंदिर पहुँच चुके हैं हम। भीड़ काफ़ी ज़्यादा थी और हमने परिक्रमा भी लगाई बिहारी जी की। फिर उसके बाद हमने दर्शन किए और कान्हा जी और भाई राधा रानी के बड़े ही प्यारे दर्शन थे। दर्शन करने के बाद फिर हम नीचे के लिए आने लगे तो ये साइड में ही हमारे गणेश जी का मंदिर पड़ता है, दाता गणेश। तो हम वहाँ नहीं जा पाए क्योंकि शाम का समय था, टाइम मेरे पास कम था। तो जल्दी ही हमने पूजा वूजा करके और फिर हम घर के लिए निकलना था। तो हमने पूजा आरती करी, फिर वहाँ से हम निकल के आ गए। और आपको दिखा, देखना आप रास्ते में एक इतने बड़ा गेट है, कहा जाता है कि जो गेट थे ये महल के, ये मतलब महल किले के अंदर पड़ता है, इसको हम किला कहते हैं भरतपुर में। और बहुत ही मोटी क्वालिटी के गेट हैं, आप देख सकते हैं आए कि कोई भी पार नहीं कर सकता।